नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे लेवल की चल रही होगी। दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं pet 2023 के विज्ञापन को लेकर, और इसके विज्ञापन को लेकर बहुत ही बड़ी खबर आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। और अधिक समय वेस्ट ना करते हुए सीधा मुद्दे की बात करता हूं। तो भैया सबसे पहली जो खबर है वो है pet 2023 के विज्ञापन को लेकर कि इसका विज्ञापन बिल्कुल तैयार हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, आपने ठीक सुना, और आपको मैंने बताया भी था कि 3-4 दिनों के अंदर इसका विज्ञापन जो है जारी कर दिया जाएगा। तो जानकारी ये मिली है कि इसका विज्ञापन बिल्कुल तैयार हो चुका है और इसी सप्ताह में किसी भी दिन किसी भी समय इसका विज्ञापन जो है आपको upsssc की ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगा। ठीक है भैया। दोस्तों सबसे बड़ी जो इसमें बात है विज्ञापन में वो ये है कि इस बार pet 2023 के विज्ञापन में पेट परीक्षा का सिलेबस चेंज हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, आपने ठीक सुना। और ये सिलेबस जो दोस्तों चेंज होगा, इसमें चेंज सबसे बड़ा क्या हो रहा है कि इसमें जो डीआई आता है ना हर साल, यानी कि डाटा इंटरप्शन, तो डीआई हर साल 20 नंबर का आता है, तो इस डीआई को हटाने की चर्चा है। ठीक है, और जानकारी ये मुझे मिली है और ये मैंने कंफर्म भी किया है कि क्या वाकई में डीआई हट सकता है। तो उन्होंने मुझे बताया है कि हाँ, वाकई में डीआई हट सकता है इस बार pet 2023 से। तो जितने भी छात्र हैं वो भैया बिल्कुल ध्यान से सुन लें। और देखिए अभी जानकारी ये कंफर्म नहीं है कि डीआई हटेगा तो उसके बदलाव में क्या जुड़ेगा, अभी ये मुझे पता नहीं है, लेकिन ये बात पता लगी है कि डीआई जो है इसमें हट सकता है। ठीक है भैया, तो अब जो भी छात्र pet 2023 देने वाले हैं वो डीआई की तैयारी बिल्कुल भी ना करें। ठीक है, और बाकी आपका देखिए पूरा आपका पैटर्न वही रहेगा, 100 ही प्रश्न होंगे। और देखिए इनका जो मेन फोकस है आपका जीएस पर ही है, जीएस हिंदी, यही इनका मेन फोकस है। और जीएस और हिंदी यही दोनों सब्जेक्ट को आप लगातार धुआंधार तरीके से पढ़ते रहें और बाकी इस बार अब डीआई बिल्कुल भी ना पढ़ें। ठीक है दोस्तों, रही बात विज्ञापन की, तो विज्ञापन आपको किसी भी समय 3-4 दिनों के अंदर देखने को मिल जाएगा। दोस्तों ये हो गया आज का वीडियो, और किसी भर्ती को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।